Hello friends, so welcome to Desi Teacher in Europe. Okay, तो आज के वीडियो में बात करेंगे हम Unemployment Benefits की। यस, Finland में आप आते हैं, ठीक, और आपके पास जॉब नहीं है तो बैठे-बैठे भी आपको पैसे मिलते हैं। तो ये भी सबसे बड़ी बात है, बिना कुछ काम किए भी आपको पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो आज इसी पे बात करते हैं कि Unemployment Benefits किस किस को मिल सकते हैं और कैसे मिलते हैं और आप कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो डेमो भी दिखाएंगे, ठीक। तो सबसे पहले इस वीडियो को देखने से पहले मैं ये मान लेता हूं कि आपने जो मेरा पुराना वीडियो है कि how to register at DVV और how to declare your municipality in Finland, ये आप देख चुके हैं, ठीक। और दूसरा, आप वो वीडियो की how to apply Kela card और नोटिफाई केला के आप Finland में आ चुके हैं, ठीक है। केला कार्ड कैसे आपको लेना है ये भी आप देख चुके हैं, ठीक। तो ये दो वीडियो आप ऑलरेडी देख चुके हैं। चाइल्ड केयर बेनिफिट्स का ही मैंने वीडियो बनाया था, वो भी आप देख सकते हो। पर ये दो वीडियो मस्ट है कि आपको डीवीवी में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और केला कार्ड, मतलब आपको केला कार्ड आपको अप्लाई आपके ऑलरेडी होना चाहिए, मतलब केला कार्ड आप ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। जैसे ही Finland आते हैं आप तो आपको सबसे पहला काम तो डीवीवी में रजिस्ट्रेशन कराना है और केला कार्ड अप्लाई करना है, केला को बताना है कि भाई आप पहुंच गए यहाँ पे, ठीक। तो ये चीज तो क्लियर हो गई भाई, ठीक। अब बढ़ते हैं आगे। तो सबसे बड़ी बात कि भाई किसको मिलता है, who can get this unemployment benefits, किस किस को मिल सकता है unemployment benefits। तो unemployment benefits के लिए आप एलिजिबल हैं अगर, ठीक, अगर आप परमानेंटली Finland में रह रहे हैं। परमानेंटली रहने का मतलब ये नहीं है कि आपका परमानेंट रेजिडेंस होना चाहिए, नहीं नहीं, इस चीज की एक अलग रिक्वायरमेंट है जो मैं पहले ही बता चुका हूं, जो आप, मैंने जो पुराना वीडियो आप देखोगे, ठीक है। तो मतलब कहने का कि आप फिनिश सोशल सिक्योरिटी जो सिस्टम है उसके अंडर में है, आप डीवी में आपका रजिस्ट्रेशन है, आप केला कार्ड अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो इन जनरल अगर मैं आपको फिर से बताऊं, रिकॉल करूं, आपने मेरे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो आपके पास या तो ए टाइप का रेजिडेंस परमिट होना चाहिए, चाहे स्टडी में हो चाहे जॉब में हो, या अगर बी टाइप का भी है, बी टाइप का भी है तो बी टाइप में अगर आपको क्या कहते हैं कम से कम दो साल का आपका स्टडी पीरियड होना चाहिए, ठीक है भाई। तो ये बात क्लियर होगी, अभी आगे और डिस्कस करेंगे फिर डिटेल में। खैर, दूसरी बात, आपको जो, अ, unemployment, जो अनएम्प्लॉयड जॉब सीकर है उसकी तरह आपको रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। टीई की जो वेबसाइट है, टीई सर्विसेज जो एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करती है, तो जो अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड जो लोग होते हैं वो उसमें रजिस्टर करते हैं। T, TE services, TE office की वेबसाइट मैं आपको दिखाऊंगा अभी, ठीक है, don't worry, मैं आपको दिखाऊंगा। तो उसमें रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए, ठीक। तो आप रजिस्टर करेंगे तो दूसरा कि अगर आप Finland में मान लो रेजिडेंस आपका परमानेंट नहीं है, ठीक है, और आप फिनिश सोशल सिक्योरिटी सिस्टम से आपका क्या कहते हैं कवर्ड नहीं है, तब भी आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिल सकता है या अर्निंग बेस्ड अलाउंस मिल सकता है, ठीक है, क्लियर। अगर आप टेम्परेरीली लेड ऑफ हो गए हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं Finland में जॉब कर रहा हूं, अगर मेरी कंपनी कहती है भाई आप मतलब अब हमें जरूरत नहीं है, तो आप मान लो टेम्परेरी आप ऑफ है, लेड ऑफ कर दिया मान लो दो महीने तीन महीने जब भी नहीं, और आप मैं कहीं और चला गया Finland छोड़ के, तब भी I am eligible to get unemployment allowance क्योंकि मैंने यहाँ पे काम किया है। क्लियर हो गई ना बात? तो ये सब के बारे में आप डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। ये बात ध्यान रखो, आपको हर चीज आपको नहीं मिल पाएगी, आप नहीं समझ पाओगे, इसलिए ये वीडियो बनाया गया है। इस वीडियो के बाद आप हर चीज बिल्कुल क्लियर हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब और सिंपलर बनाते हैं इसको, और जरा आसान तरीके से समझाते हैं कि आप अगर Finland में आए, काम के लिए आए एज एन एम्प्लॉय, और आप पढ़ाई के लिए आए, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो आप चेक कर लें जरा, पढ़ाई के लिए अगर आते हैं किसी उसके लिए तो, और आप सिक्योर्ड है सोशल सिक्योरिटी इन Finland, मतलब आपके पास क्या कहते हैं जो पर्सनल आईडी कार्ड आपका जो बन गया है, जो पर्सनल आईडी आप डीवी में हमने रजिस्ट्रेशन करा लिया है, ठीक है ना, तो आपका जो स्पाउस है उसको एवरी मंथ अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट मिलेगा, पैसे मिलेंगे भाई हर महीने। मतलब मैं समझ लो, मान लो मैं स्टडी के लिए आता हूँ, तो मेरे दो साल की, दो साल के लिए स्टडी के लिए आता हूँ, ठीक है, तो मैं दो साल स्टडी करूंगा, मुझे तो नहीं मिलेगा अनएम्प्लॉयमेंट, मुझे कुछ नहीं मिलेगा, ठीक। लेकिन अगर मैं अपने साथ में अपनी वाइफ को लाता हूं तो मेरे वाइफ को हर महीने भैया पैसे मिलेंगे छह सात सौ यूरो, ये समझ लो आप, समझ रहे हो ना। और आपके बच्चों को तो अलग से मिलेगा चाइल्ड केयर अलाउंस, वो तो मैं वीडियो बना ही चुका हूं, लेकिन अभी बात बता रहा हूं कि हाँ, अगर आप स्टडी के लिए आते हो, चाहे आप जॉब के लिए आते हो, और आपकी वाइफ या आपका हस्बैंड कुछ भी नहीं कर रहा है, तो उसको भैया अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस हर महीने मिलेगा। तो बिना कुछ किए उनको पैसा मिलना है, ये भी सबसे बड़ी वो है, इसलिए लोग Finland आने को तरसते हैं। अब दूसरा और क्या है, और, और बताता हूँ दूसरा केस कि अगर आप Finland में काम कर रहे हो, सडनली आपको लेड ऑफ कर दिया, अनएम्प्लॉय, अनएम्प्लॉयड हो गए, तब भी आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा भाई हर महीने, ठीक। तीसरा, आप यहाँ पढ़ाई की, ठीक है, पढ़ाई करने के बाद आपके पास जॉब नहीं है, ठीक है, तब भी आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा। और बताओ, और इससे बड़ी चीज क्या चाहिए आपको, ठीक है भाई, आप जॉब यहाँ पे सर्च कर रहे हो तब तक आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा। समझ में आई बात? अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये बहुत समझने वाली चीज है भाई कि लोगों को पता ही नहीं है, कुछ लोगों को मिल भी रहा है ना, उनको पता ही नहीं उन्हें मिल क्या रहा है। <laughs> खैर, तो जो Unemployment अलाउंस और बेनिफिट्स है वो तीन तरह के हैं। अगर आप Finland में आते हैं एज एन एम्प्लॉई और एज ए स्टूडेंट तो आप तीन तरह के आपके होते हैं। तो पहला होता है कि अर्निंग रिलेटेड अलाउंस, ठीक है, अर्निंग रिलेटेड अलाउंस, फिनिश में भी मैंने नाम लिखा हुआ है। तो अर्निंग रिलेटेड अलाउंस होता है वो उनके लिए है केवल जो unemployment फंड और लेबर यूनियन में रजिस्टर है, ठीक है, केवल उनके लिए है वो। तो इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि लेबर यूनियन और जो ट्रेड यूनियन जो होती है ना, उसमें आप रजिस्ट्रेशन करा लो तो आपको अर्निंग रिलेटेड अलाउंस है ये काफी ज्यादा होता है केला के अलाउंस से बहुत ज्यादा, ये आप बा-, बाद में डिस्कस करेंगे। और ये 300 से लेके 500 दिन तक समझ लो करीब करीब, ठीक है, तब तक आप, आप एलिजिबल हैं लेने के लिए। खैर इतने देर कौन अनएम्प्लॉयड रहता है जो यहाँ पे काम कर चुका है, ठीक है, बात समझ में आ गई। और दूसरा होता है बेसिक अलाउंस, अगर आप यहाँ पे काम कर चुके हैं केवल 26 दिन, मान लीजिए छब्बीस, सॉरी छब्बीस हफ्ते अगर आपने Finland में काम किया है तो आप इस अलाउंस के लिए एलिजिबल है, ये भी 300 से लेके 500 दिन तक मिलता है। तीसरा है लेबर मार्केट सब्सिडी, वो उनके लिए है कि जो आप जस्ट Finland मूव किए हैं, उन्होंने Finland में कभी काम ही नहीं किया, जस्ट आए हैं Finland में, फॉरेनर्स भी हैं, आए हैं और कोई वर्क एक्सपीरियंस नहीं है उनको, बट वो टीई ऑफिस में रजिस्टर है और काम ढूंढ रहे हैं एज ए अनएम्प्लॉयड पर्सन, ठीक, तो उनके लिए आप समझ गए, आपने Finland मूव किया, मान लीजिए आप किसी स्टूडेंट की वाइफ है या आप किसी हस्बैंड, अ, के काम करने वाले के एम्प्लॉय की वाइफ है, तो भाई आप आए, आपको को, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, आपने कहीं Finland में काम नहीं किया, जस्ट आए हैं, आप क्या करोगे भाई, सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराओगे टीई ऑफिस में, ठीक, और उसके बाद आप एलिजिबल हो, आपको हर महीने पैसे मिलेंगे बिना कुछ काम किए, ठीक है, क्लियर हो गई ये बात। अब आते हैं आगे, बात चलती है, ठीक, ये बात आपको समझ में आ गई भाई, तीनों जो क्या कहते हैं क्या क्या होते हैं तीनों टाइप के, अ, जो अलाउंस होते हैं, unemployment अलाउंस। ये बहुत मतलब है छोटी सी बात, लेकिन लोगों को पता नहीं है, इसलिए बता रहा हूं मैं आपसे, तो आपको क्लियर होना चाहिए ये सारे अलाउंस। चलो अब पहला स्टेप क्या करना चाहिए, सबसे पहले अगर आपको क्या कहते हैं, क्या प्रोसेस है unemployment अलाउंस लेने का, अनएम्प्लॉयमेंट फंड लेने का, हर महीने जो आपको मिलते हैं। सबसे पहला स्टेप जो मैंने आपको बताया, देखो वो तो पुरानी बात हो गई कि भाई जब आप आए डीवीवी में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, केला कार्ड आपके पास होना चाहिए, वो अलग हो गया ना बात, वो तो आप कर ही चुके हो, वो तो मैं पहले बता चुका हूं। अब बात, बात आती है कि केवल unemployment जो आपका अलाउंस लेने के लिए क्या करना चाहिए। सबसे पहले जो टीई ऑफिस है, जिसको हम बोलते हैं employment and economic development office, उसमें जाके आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, ठीक है। जब आप रजिस्ट्रेशन करा लोगे, टीई ऑफिस आपको कांटेक्ट करेगा विद इन 5 डेज और एक इंटरव्यू अरेंज करेगा आपके साथ, आपके साथ बैठेगा। इंटरव्यू कुछ नहीं तो आपके साथ प्लान बनाएगा, भाई आगे क्या करना है आपको नौकरी पाने के लिए, क्या क्या करना पड़ेगा, वो प्रोग्राम बनाते हैं आपके लिए, ठीक है ना। समझ में आ गई बात? तो इंटरव्यू में और कुछ नहीं होता है, तो ये बात आपको क्लियर समझ में आ गई है, ठीक है, ओके। चलो अब बढ़ते हैं भाई हम आगे।
नंबर टू क्या करना है आपको? नंबर टू, मैं यहाँ पे बात करता हूँ केवल बेसिक Unemployment अलाउंस और लेबर सब्सिडी की, जो मैंने तीन बताए थे, तीन में से मैं जो क्या कहते हैं इन दो की बात करूंगा। जो जो आपका अर्निंग बेस्ड है वो तो उनके लिए है जो ऑलरेडी यहाँ पे काम कर चुके हैं और वो जो लेबर यूनियन के पार्ट है, एक यूनियन होती है, उसको अगर आप पार्ट बन जाओ तो आपको पैसा ज्यादा मिलेगा अगर आप अनएम्प्लॉयड हो गए। उसमें मैं अलग वीडियो बनाऊंगा और बता रहा हूं मैं कि लेबर यूनियन का पार्ट सबको होना चाहिए जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, कौन कौन सी लेबर यूनियन है, कौन सी बढ़िया है, कौन सी कैसी है, उसके बारे में डिटेल में वीडियो बनाऊंगा आपको। तो अभी बात करेंगे हम केवल ये बेसिक Unemployment अलाउंस और लेबर सब्सिडी, ठीक है, जो आते हैं Finland में उनके लिए खास तौर से जस्ट आते हैं। दोनों Unemployment अलाउंस और लेबर सब्सिडी दोनों केला प्रोवाइड करता है पहले, ठीक है। और जो तीसरा जो मैंने वो बताया था अर्निंग बेस्ड, वो आपका क्या लेबर काउंसिल, जो आपकी लेबर आ, क्या कहते हैं जिससे आप जुड़े हुए यूनियन से, वो आपकी प्रोवाइड करता है। खैर दोनों केला प्रोवाइड करता है। और अगर आप न्यू कमर है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपको आपको क्या मिलेगी, लेबर सब्सिडी मिलेगी, ठीक है। इजी ऑप्शन क्या है सबसे पहले अप्लाई करने का इजी ऑप्शन क्या है भैया, केला को कॉल करो, अपॉइंटमेंट बुक करो, ठीक है। लेकिन पहले मैं पहला स्टेप पहले ही बता चुका हूं आपको, ये आपको टी ऑफिस में पहले रजिस्ट्रेशन करा लेना है, केला का काम बाद में है। टी ऑफिस रजिस्ट्रेशन के बाद आपने केला को कॉल किया और अपॉइंटमेंट बुक कर लिया, सबसे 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 सिंपल सा, ठीक। चलिए अब कितना मिलता है भाई लेबर मार्केट जो सब्सिडी और जो बेसिक अलाउंस है वो मिलता कितना है? तो Unemployment benefits जो केला का जो होता है वो होता है thirty seven point two one euro per day, five days per week मिलता है आपको, इंक्लूडिंग जो मिड वीक हॉलीडेज होती है। तो अराउंड आपको 800 यूरो पर मंथ होता है ये, और टैक्स काटने के बाद अराउंड 640 यूरो पर मंथ होता है। इस अगर इसमें कोई और एडिशन नहीं हो रहा है, ध्यान रखिए एडिशन इसमें होगा। क्या एडिशन होगा? जैसे ही आप टी ऑफिस ने आपका प्लान बना दिया, मान लो कि हाँ भाई टी ऑफिस ने कहा भाई आपको ये हमें कोर्स कराएंगे, हम आपको लैंग्वेज भी सिखाएंगे, फ्री में आपको ये ट्रेनिंग कराएंगे जिससे आपको जॉब मिल जाए, जो अनएम्प्लॉ जो एम्प्लॉयमेंट जो ऑफिस मैंने बताया था आपको टी ऑफिस। तो जब आपका वो प्लान अगर हो गया मतलब वैलिड और आप करने लगे ट्रेनिंग, अगर आप जब तक कुछ नहीं कर रहे घर में है तो केवल 640 यूरो पर मंथ तो आपके बैठे बैठे मिलना है। लेकिन जैसे ही वो प्लान रेडी हो गया तो आपको 5.29 यूरो पर डे ये आपको एक्स्ट्रा मिलना है। एक बात और बता दूं मैं, जैसे चाइल्ड इंक्रीज टू मतलब अगर है, जैसे मान लो एक चाइल्ड है आपका घर, तो आपको 7 यूरो एक्स्ट्रा मिलेंगे पर डे, ठीक। दो बच्चे हैं मान लो आपके, दो बच्चे, तो दो बच्चे हैं तो 10 यूरो करीब आपको मिलेंगे एक्स्ट्रा। और आपके तीन बच्चे से ज्यादा है तो आपको 13 यूरो करीब एक्स्ट्रा मिलेंगे पर डे। बात समझ में आ गई? 13 यूरो पर डे एक्स्ट्रा मिलेंगे आप। तो आप समझ लो भाई कि अगर आपका क्या कहते हैं, आ, मैं बात करूं, मान लो 20 दिन का मान लिया मैंने, महीने में 20 दिन होते हैं और आपके मान लीजिए दो बच्चे हैं तो आपको 200 यूरो पर मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे जो मिलते हैं उसके अलावा।
ये ठीक है, ये क्लियर हो गई बात आप, तो ये हर चीज क्लियर करते जा रहा हूं मैं तो आपको, ठीक है, क्लियर है। अब आप क्या है कि जो इन्फ्लेशन हुआ जो kela benefits का, तो इसमें क्या है, इकतीस दिसंबर, thirty first of December 2023 until thirty first of December 2023 you will get 20% increase to the, जो आपका जो चाइल्ड इंक्रीज जो हुआ है unemployment benefits का, वो आपको 20% ज्यादा मिलेगा। ठीक है ना, बात समझ में आ गई बात, ठीक है। जो आपको बच्चों के कारण जो एक्स्ट्रा मिल रहा है तो उसमें 20% ज्यादा मिलेगा अंटिल थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, उसके बाद नहीं, उसके बाद कुछ नहीं पता क्या होगा, तो ये ज्यादा मिलेगा, बेसिक तो मिलना ही मिलना है, ये ज्यादा की बात हो रही है, ठीक है। चलिए ओके, अब मैं लाइव डेमो दिखाता हूं भाई आपको, लाइव डेमो कि मतलब कैसे हम क्या क्या कितने पैसे क्या क्या पूरा कैसे भरना है क्या करना है। तो लाइव डेमो जो कैलकुलेशन कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो कैलकुलेशन का लाइव डेमो देखते हैं, ठीक है। इसमें आपको एक्स्ट्रा पैसे क्या क्या मिलते हैं वो पूरा क्लियर हो जाएगा भाई, कितने पैसे मिलते हैं, तो जरा लाइव डेमो देखते हैं, ठीक है।
ओके, तो ये जो आपको वेबसाइट दिख रही है, इसी वेबसाइट से जो केला की हम ये पता कर सकते हैं कि आपको कितना पैसा पर मंथ मिलेगा, ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक। तो ये आपको दिख रहा होगा। तो इस वेबसाइट से तो आप देखिए यहाँ पे जैसे डेट है, आपने डाला कि भाई नंबर ऑफ डिपेंडेंट चिल्ड्रन कितने हैं, तो ये चिल्ड्रन आप डाल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और बाकी आप देख सकते हैं कि अपना जो भी है पूरा, मतलब आप अपना, आपको कोई एक्स्ट्रा इनकम तो नहीं मिल रही, कोई बेनिफिट तो नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तो क्लियर आप बता सकते हैं कि आपको आपके क्या कहते हैं स्पाउस को कोई होम सबको होम केयर सपोर्ट तो मतलब नहीं मिल रहा है, जो भी आप क्लियर आप कीजिए, ठीक है। तो और इसके बाद क्लियर आप देखें भाई, जो आप क्लियरली आप भर देंगे सारा, देखो क्लियर, इसमें कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं इसको भरने में, कुछ सिंपल सा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। यहाँ पे यस कर देंगे आप पार्टिसिपेट, ठीक। तो आप देख लेंगे भाई कितना आपको मिलेगा, nine hundred thirteen euro seventy five euro per month, nine thirteen point seven five euro, ठीक। आप देखिए अब जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मैं किया चिल्ड्रन अब भर देंगे। अब चिल्ड्रन जैसे मैंने अभी जीरो भरे थे पहले, अब मैंने लिखा एक चिल, एक चिल्ड्रन, ठीक है। और आप क्लियर आप, आप कैलकुलेट कीजिए तो आपको मिलेगा one zero six four point four six euro per month. लेकिन ध्यान रखिए इसमें टैक्स भी कटेगा आपका, लेकिन फिर भी मतलब जहां पहले एट हंड्रेड यूरो था अब उससे देखिए ज्यादा हो गया। तो कहने का मतलब देखिए forty nine point five one euro per day working day, ठीक है ना, एक्सक्लूडिंग द वीकेंड्स, तो इतना आपको मिलेगा।
ओके भाई, लाइव डेमो आपने देख लिया कैलकुलेशन का कि कितना पैसा आपको मिलना है। अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई मैंने बता दिया, सबसे पहले टी ऑफिस को आपने कॉल किया, ठीक है, कॉल करो टी, टी ऑफिस को, और ऑफलाइन अगर आपको करना है तो ऑफलाइन टी ऑफिस को कॉल किया, अपॉइंटमेंट बुक किया, वहां पहुंच गए, ठीक है। ओके, ये लिंक मैंने दे रखी है आपको, ठीक है, ये लिंक है, इसमें आपकी इंफॉर्मेशन पूरी मिल जाएगी। तो उसमें क्या करते हैं, आप अपना रीजन सेलेक्ट करेंगे और कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा उस रीजन से। मैंने सेलेक्ट किया मान लो वासा रीजन, ऑस्ट्रोबोथनिया रीजन या हेलसिंकी में जिसको, तो ये लिंक है, इस लिंक में जाके अपना रीजन आप सेलेक्ट करेंगे कहाँ पे आप रहते हैं, तो आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉल करेंगे और रजिस्ट्रेशन बुक करेंगे। This is the best option, okay, best option ये है।
सेकंड स्टेप, जब टी ऑफिस में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो केला को कॉल करेंगे, नंबर ये है, उनसे बोलो भैया टी ऑफिस में रजिस्ट्रेशन हो चुका है और मुझे Unemployment benefits के लिए अप्लाई करना है और लेबर मार्केट सब्सिडी के लिए अप्लाई करना, जो भी, ठीक है। तो समझ में आ गई, ये बिल्कुल सिंपल सा आपके स्टेप्स हो गए। ओके, ये समझ में आ गई बात। अब मान लीजिए आपको ऑनलाइन करना है, आप चाह रहे हो कि भाई चलो मेरे पास तो बैंक आईडी भी है, पासवर्ड है, तो ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो भाई ये आपकी लिंक दे रखी है, इसमें आप ऑनलाइन भी जाके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आप क्या कहते हैं अपना रीजन सेलेक्ट करेंगे, कॉन्टेक्ट नंबर तो आपको मिल ही जाएगा, अपॉइंटमेंट आपका रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। You would need apostille degree certificate, ये ध्यान रखिएगा आप कि आपको डिग्री सर्टिफिकेट जब आप जाएंगे टी ऑफिस या जो भी आपको, तो जब रजिस्ट्रेशन होगा आपका, तो आपको जो डिग्री सर्टिफिकेट है वो आपको अपोस्टल चाहिए। क्लियर हो गई बात? तो ये मैं टी ऑफिस के लिए बता रहा हूँ, रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन आप कर सकते हैं, ये लिंक है, इससे आप टी ऑफिस में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, पर वो भी आप कर सकते हो, ये भी एक बेस्ट ऑप्शन है, मैंने लिखा कि ये भी बेस्ट ऑप्शन है <laughs> लेकिन आप मेरे ख्याल से वो भी बेस्ट ऑप्शन है कि आप ऑफलाइन उन्हें कॉल करके रजिस्ट्रेशन कर लो, ठीक है भाई, वो पहुंच जाओ आप टाइम बुक करके, लेकिन ये भी आप कर सकते हैं अगर आप ऑनलाइन कर सकते हैं तो, ठीक है। ओके, इसके बाद आप केला का है, केला में आप यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं, जो आपकी बेनिफिट्स हैं जो आप ऑनलाइन कर सकते हैं अगर आपको ऑफलाइन नहीं करना है। ऑफलाइन का ऑप्शन भी मैंने बता दिया और आपको ऑनलाइन का भी ऑप्शन मैंने बता दिया। क्लियर हो गई ये बात? तो ये दोनों ऑप्शन मैंने बता दिए, तो आपको सब कुछ क्लियर हो गया भाई, सब कुछ आपको ये भी क्लियर हो कितना पैसा मिलेगा। तो ये आपके Unemployment benefits हैं, किसको मिलेंगे ये भी क्लियर है। कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट सेक्शन पे पूछिए। डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे जरा मैसेज कम ही करो भाई, मेरे पास हजार हजार मैसेज आते हैं, सबको रिप्लाई नहीं कर सकता, ठीक। दूसरी बात, प्लीज एक बात समझो, कोई भी Finland में पैसे लेके जॉब नहीं लगवा सकता। दूसरा, मेरे से पैसे की बात करना मत, ना तो मैं किसी के पैसे लेता हूँ, मैं जितना जितना हो सकता है दूसरों की हेल्प करता हूँ। प्लीज मुझे पैसे ऑफर मत करना भाई, मैं सब आप लोगों को समझता हूँ, मैं दिल से मैं बोल रहा हूँ, सीरियसली। मैं चाहता हूँ जो लोग मुझे मैसेज करते हैं, भगवान करे, ऊपर वाला करे, सबकी जॉब लग जाए, लेकिन मैं आपको बेस्ट गाइड कर सकता हूँ और मैं कोई गलत नहीं बोलूंगा। और आप प्लीज किसी ऐसे गलत इंसान के चक्कर में मत पड़ो जो बोले फ्री, फ्री में जॉब, फ्री में वर्क वीजा, ये ये दस पास पांच पास और क्या कहते हैं इतने पैसे दे दो तो ये फिर पचास यूरो पर डे, सौ यूरो पर डे, ये सब बिल्कुल आपको बेवकूफ बनाएंगे, आपके पैसे लूट लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह के लोगों के चक्कर में आप मत पड़ना, ठीक है। अपने ऊपर विश्वास रखो, एक बार आपका नहीं होगा दोबारा बनाओ, डॉक्यूमेंट्स इंप्रूव करो, फिर अप्लाई करो, आपका जॉब मिलेगी आप, ठीक है भाई। तो unemployment से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे से पूछ सकते हो, और आगे मैं इस तरह से informative वीडियोस और डेली लाइफ जो Finland के बारे में है वो बनाता रहूंगा। इन्फॉर्मेशन जो जहां तक हो सके बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन दूंगा, कोई आपको बेवकूफ बनाने वाला कोई काम यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। So thank you very much and have a great day.